अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. आज का ब्लॉग जो है Karimnagar Cable Bridge का होगा। मैं आप लोग को यहाँ का मॉर्निंग का व्यू बताऊंगा, कैसा दिखता है cable bridge मॉर्निंग टाइम पे। आप लोग देखिए और एंजॉय करिए फ्रेंड्स। चलो चलते हैं।
थोड़ी बहुत जानकारी दूंगा आप लोग को ये ब्रिज के बारे में। ये ब्रिज जो है बाईपास रूट पे है। ये फाउंटेन है, ये याद रख लेना फ्रेंड्स। यहाँ से जो है लेफ्ट लेना, डायरेक्ट अपन ब्रिज पे आ जाते हैं, cable bridge पे।
ये मैं आ चुका हूँ cable bridge पे। ये ब्रिज बनाने से बहुत फ़ायदा हुआ। ये ब्रिज जो है डायरेक्ट वरंगल के हाईवे पे कनेक्ट होती है ब्रिज। 15 से 18 किलोमीटर सेव हो गए ये ब्रिज बनाने से।
फोर लाइन कैरेज वे है। ये ब्रिज की लेंथ जो है 500 मीटर है, लंबाई जो है 1600 फीट है। इसको डिज़ाइन करे सो वाले जो है टाटा प्रोजेक्ट्स गुलमर्ग है इंजीनियरिंग। इसको बनाने की कॉस्ट जो है 224 करोड़ लगे। ओपनिंग जो है 21 जून 2023 को हुई ये ब्रिज की।
और यहाँ पर फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी, मैरिज फंक्शंस के फ़ोटोज़ वगैरह हर चीज़ शूट होती है यहाँ पर। आप लोग को सामने देखने को मिलेगा। ये दे आप देख सकते हैं यहाँ लोग जो है फ़ोटोज़ ले रहे हैं और यहाँ पर बहुत लोग जो है दूर दूर से आते हैं ये ब्रिज विजिट करने के लिए। नाइट में जो है इसका व्यू बहुत ही खूबसूरत रहेगा, पूरी लाइटिंग से सज के रहेगी ये ब्रिज। आइसक्रीम वाला मस्त बैठ के ब्रिज पे, गिराक नहीं हुआ होगा। नाइट के टाइम पे पब्लिक बहुत रहती है ब्रिज पे। यहाँ पर वीडियो शूटिंग हो रही, जैसा कि मैं बताया आप लोग को स्टार्टिंग में। एंजॉय कर रही, फ्रेंड्स के साथ आए होंगे पूरे। यहाँ देख सकते हैं आप लोग। अरे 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 ज़बरदस्त डांस कर रहे हैं चीचा खाली। मॉर्निंग टाइम का व्यू जो है ऐसा दिखेगा आप लोग को। नाइट टाइम का व्यू देखना है तो भी मेरे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं आप लोग। नाइट व्यू का वीडियो भी है। बहुत बड़ी ब्रिज है ये।
एवरी वीक जो है यहाँ पर इवेंट्स भी होते ये ब्रिज पे।
बहुत फ़ायदा हो गया लोग को तो, नहीं तो बहुत लॉन्ग जाना पड़ता था वरंगल को जाना बोले तो यहाँ से। अब मैं यहाँ से टर्निंग लूँगा। ये जो है फाउंटेन है,
सीधा गए तो क्या है वरंगल की हाईवे लगती।
यहाँ से टर्निंग लेके आप लोग को फिर लेफ्ट साइड का व्यू बताऊंगा cable bridge पे का।
यहाँ से जो है
यू टर्न लेना, यू टर्न लेने के बाद ये लेफ्ट का व्यू है cable bridge पे का। क्या खूबसूरत दिख रहा है cable bridge यहाँ से। आसमान में पूरा धुआं धुआं है। क्या है कि वहाँ क्या जला रहे हैं कि जाके देखना थोड़ा, सामने गए तो मालूम होता। बहुत ही खूबसूरत व्यू दिख रहा है ये तो आसमान का, पूरा धुआं धुआं। क्या ग्रीनरी है, क्या ब्रिज है। लेफ्ट साइड में काम चल रहा।
cable bridge के नीचे का काम चल रहा अभी। क्या दिख रहा फ्रेंड्स cable bridge, ये पूरा और बना रही। ये नीचे से जो है पूरा पानी जाता cable bridge के नीचे से। अभी उसकी प्लानिंग चल रही, अभी काम चल रहा। cable bridge तो इतना खूबसूरत दिख रहा, मेन अट्रैक्शन है ये करीमनगर का cable bridge. थोड़ा पानी भी है नीचे। पूरा क्या है, जब भी डैम के गेटा खुलेंगे तो ये पूरा जो है नीचे से पानी भर के जाएगा। जैसा कि मैं आप लोग को बताया, यहाँ पर फ़ोटोशूट बहुत होती, ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर फ़ोटोशूट हो रही। आजू बाजू विलेजेस सिटीज से जो है लोग यहाँ पर आके फ़ोटो शूट्स वीडियो शूट्स वगैरह करते हैं मॉर्निंग टाइम पे और नाइट टाइम पे। मॉर्निंग टाइम पे जो है बहुत ही खूबसूरत व्यू होगा वीडियो शूट और फ़ोटो शूट का। नाइट में क्या है, पूरा लाइटिंग लाइटिंग रहता, खाली लाइटिंग सी चमकते रहते, ये पूरा व्यू देखने को नहीं मिलता आप लोग को, और फोटोज़ और वीडियोस निकालने भी मुश्किल हो जाता। मैं आप लोग को पूरा cable bridge की सैर करा दिया फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करिए। चैनल पे जो भी नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट करना ना भूलिए फ्रेंड्स। अब अपन यहाँ से नीचे उतर रहे हैं, जहाँ से शुरू किया मैंने वीडियो वहाँ पे एंड कर दूँगा। या लेफ़्ट साइड से गए तो क्या है, डैम की रूट आएगी। राइट साइड से जो है, राइट साइड से गए तो पेद्दापल्ली, सुल्तानाबाद, करीमनगर को जाएगी रूट। ये जो है मेन चौरस्ते पे है, करीमनगर के बाईपास चौरस्ते पे।